Hi guys, welcome back to Guruji Uttarakhandi. तो गाइस जो आज का वीडियो है वो ये उन सभी विद्यार्थियों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जो यहाँ पे सैनिक स्कूल की प्रिपरेशन कर रहे हैं, और एक खासकर वीडियो मैं उनके पेरेंट्स के लिए यहाँ पे बना रहा हूँ। तो गाइस जैसे कि आप सभी को पता होगा कि आपका जो फॉर्म का नोटिफिकेशन है वो आ चुका है और यहाँ पे बहुत से लोगों ने इस सैनिक स्कूल के फॉर्म को फिलअप भी कर लिया है, राइट। तो यहाँ पे अब बारी ये है बात करने की कि आप लोगों के पास कितना टाइम है और कितनी जल्दी आपको अपने कोर्स को फिनिश करना होगा और कब आपको रिवीजन यहाँ पे करना चाहिए, तो उनके बारे में मैं आज यहाँ डिटेल में डिस्कस करने जा रहा हूँ। तो गाइज आपका जो ये पेपर होना है ये आपका 9 जनवरी को होना है, ये सब आपको पता ही है क्योंकि आपने अभी फॉर्म को फिलअप किया है, राइट। तो 9 जनवरी को आपका जो संडे है उस दिन ये पेपर होना है। अब बात ये कर लेते हैं कि आपको अपना कोर्स किस तारीख तक ख़त्म कर लेना चाहिए। तो गाइज़ मैं आपको यहाँ पे साफ साफ ये चीज़ें बता दूं कि अगर आप 15 दिसंबर तक अपना कोर्स को कंप्लीट कर लेते हैं, यानी कि अगर मैं आज से काउंट करूं तो आपके पास लगभग 10 हफ्ते हैं, और उन 10 हफ्ते के अंदर अगर आपने अपना कोर्स कंप्लीट कर लिया तो आपके पास करीबन 15 डेज़ का रिवीजन का टाइम मिलेगा। और इस रिवीजन टाइम में आपको किस तरह से तैयारी करनी है उसके बारे में भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो गाइस यहाँ पे अगर मैं सिलेबस को डिवाइड करूँ तो आपका ये 300 मार्क्स का पेपर है, जिसमें 150 मार्क्स यानी कि 50% का वेटेज मैथ्स का है, तो आपको मैथ्स को रेगुलर टाइम देना है। अब बात करते हैं बचे हुए सब्जेक्ट्स की, तो इसमें 50 मार्क्स का आपका रीजनिंग है, राइट, 50 मार्क्स का आपका इंग्लिश एंड इंग्लिश है, एंड 50 मार्क्स का आपका क्या है, जीके है, जिसमें जनरल स्टडी वगैरह या साइंस और भी कुछ बेसिक बेसिक चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी, राइट। तो मैंने आपको बता दिया कि 300 मार्क्स का जो पेपर है वो किस तरह से डिवाइडेड है, और जिसमें मैंने आपको बताया मैथ्स 50% वेटेज रखता है, तो मैथ्स को तो आपको डेली रिवाइज करना ही है, रीजनिंग, इंग्लिश और जीके, तो इनको भी आप जितना टाइम दें उतना अच्छा है, बट मैथ्स को आपको बहुत ज़्यादा टाइम देना है क्योंकि वो आपका बहुत ज़्यादा मार्क्स यहाँ पे कंटेन कर रहा है। और रीजनिंग में भी आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा क्योंकि रीजनिंग में लॉजिकल क्वेश्चंस होते हैं और एक बार आपने उसको करना स्टार्ट किया तो आप उसको आधा या एक घंटा डेली का देते हैं तो भी आपका रीजनिंग आराम से तैयार हो सकती है। बट जो सबसे इंपॉर्टेंट रोल है कि आपकी स्पीड कैसी है, ये आपको बताना बहुत ज़रूरी है। तो इसके लिए मैं यहाँ पे पेरेंट्स को एक मैसेज देना चाहूँगा कि अगर आप अपने बच्चों को पढ़ा नहीं सकते हैं बट उनकी आप कॉपी चेक कर सकते हैं, क्योंकि टेस्ट देना बहुत ज़रूरी है। जैसे अगर मैं एक हफ्ते की बात करूँ तो अगर आप 6 डेज़ पढ़ते हैं, बहुत ढंग से तैयारी करते हैं, तो एक संडे को आपको एक टेस्ट देना चाहिए, और जब आप उस टेस्ट को देते हैं तो आपके पेरेंट्स उस कॉपी को चेक कर सकते हैं। उनको कुछ नहीं करना है उसमें, उनको एमसीक्यू मैच कराने हैं, क्योंकि आपको पता है कि आपका जो पूरा पेपर है वो एमसीक्यू बेस्ड है। तो आप कितनी जल्दी, जैसे आप एक टाइम आवर सेट कर लीजिए, जितना पेपर में टाइम होता है, जिस हिसाब से आप पेपर देंगे उस टाइम से मेंटेन अपने आप को करके चलें कि कितना टाइम आपको किस चीज़ में स्पेंड करना है। जैसे मैथ्स को इतना टाइम देना है, रीजनिंग को इतना टाइम देना है, और जो जीके है और जो आपका इंग्लिश वाला पोर्शन है उसमें ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करना है, क्योंकि उसमें क्या होता है, अगर आपको लॉजिक पता है, अगर आपको ग्राम-, ग्रामर के क्वेश्चन पता है तो आप जल्दी उसमें टिक मारोगे, अगर नहीं पता है तो आपको नहीं आते। सेम केस आपका जीके के साथ होता है, ठीक है, अगर आपको पता है तो आप टिक मार दोगे उस पर।
और रीजनिंग में थोड़ा सा आपको सोचना पड़ता है, थोड़ा सा सॉल्व करना पड़ता है, और मैथ्स में भी आपको आपको बहुत अच्छी प्रैक्टिस चाहिए, तभी आप चीज़ों को कर पाएंगे। तो ये बात मैंने की आपसे कि आप 15 दिसंबर तक ये सारी चीज़ें करके रखेंगे। अब बात आती है रिवीजन की, क्योंकि इतना सारा आपने पढ़ा है तो उसको एक रिवाइज भी करना है, राइट? क्योंकि मैथ्स में भी बहुत सारे चैप्टर्स हैं, रीजनिंग में भी बहुत सारे चैप्टर्स हैं, जीके में है, इंग्लिश में भी है, बहुत सारे चैप्टर्स होते हैं। तो अभी तक तो आपने सब पढ़ा, आपने सारा डिटेल में पढ़ लिया। यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जो बहुत तेज़ी से पढ़ते हुए चलते हैं, बट उनको नुकसान कहाँ पे होता है। मैंने आपको याद होगा कि मैंने एक स्टोरी भी आपसे बहुत पहले शेयर शेयर की थी यहाँ पे कि एक टॉर्टोइज और एक आपका रैबिट की जो स्टोरी है। जो रैबिट होता है बहुत तेज भागता है, बहुत तेज भागता है मतलब बहुत तेज़ी से पढ़ना पढ़ने लग जाते हो, बहुत तेज़ी से सब कुछ प्रिपेयर भी कर लेते हो, बट बीच रास्ते में जब रैबिट रुक कर आराम करता है, क्या सोच के आराम करता है कि अभी टॉर्टोस टॉर्टोइस को आने में टाइम लगेगा, तब तक का मैं थोड़ा रेस्ट कर लेता हूँ, उसके बाद तो मैं इससे जीती जाऊँगा, एक ही छलांग में मैं अपने डेस्टिनेशन को कवर कर लूँगा। ऐसा उसने सोचा था और वो सोता ही रह गया और टॉर्टोइस बहुत स्लोली स्लोली मूव करते करते आगे बढ़ गया। तो इससे मैं आपको ये सजेस्ट करना चाहता हूँ कि अगर आप बहुत तेज़ी से पढ़ते हुए चल रहे हैं तो ये मत सोचिए कि लास्ट टाइम पे आप बिल्कुल पेपर को अच्छी तरह से कर लेंगे, क्योंकि आपने जितनी जल्दी प्रिपेयर किया है अपने आप को उतनी जल्दी आप भूलते चले जाओगे अगर आप रिवीजन नहीं करोगे। अगर कोई बच्चा बहुत स्लोली पढ़ रहा है, टाइम ज़्यादा ले रहा है पढ़ने में और लास्ट टाइम तक उसको फाइट कर रहा है और रिवीजन भी टाइम टू टाइम उसने एक टाइम टेबल बनाया हुआ है और उस टाइम पे वो रिवीजन भी कर रहा है, तो उसको डेफिनेटली जीतना ही है। और यही चीज़ अगर जो बच्चे बहुत तेज़ी से कवर कर लेते हैं, मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि मैं जिन बच्चों को यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ तो उसमें कुछ बच्चे बहुत ज़्यादा क्यूरियस हैं और इतने क्यूरियस हैं कि बहुत तेज़ी से क्वेश्चन करने का अटैम्प्ट करते हैं और कभी-कभी बहुत गलती भी कर देते हैं। तो हमें क्यूरियस रहना है, हमें अपने आप को उसमें जो हम प्रिपेयर कर रहे हैं उसमें बिल्कुल अपने आप को बांधना है ढंग से और एक टाइम टू टाइम हमें स्टडी करनी है उसकी। बट इतना क्यूरियस भी नहीं होना है कि हम एक टाइम पढ़ें और उसके बाद जो हमारे पास और भी बचा हुआ टाइम है उसको हम बर्बाद कर दें। तो उस टाइम को आपको मैनेज करते हुए चलना है। और जो रहे आपके पंद्रह दिन रिवीजन के, तो उसमें आपको बहुत कूल माइंड होकर के चीज़ों को रिवाइज़ करना है और वो जितनी ढंग से आपने चीज़ें पहले पढ़ी होंगी और उतनी जल्दी उतनी सटीक वे में आपका रिवीजन भी हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे पेरेंट्स से ये कहना चाहूँगा कि आप अगर बच्चों को पढ़ा नहीं रहे हैं, अगर आपके पास इतना टाइम नहीं है बच्चों को देने के लिए, तो बट जब भी बच्चा यहाँ पे आ, को अपनी स्टडी कर रहा है तो छः दिन तक अगर वो पढ़ता है तो हफ्ते के क्लास में एक संडे आता है, तो उस टाइम पे बच्चों का आप टेस्ट दीजिए। टेस्ट की कॉपी चेक करने में इतना टाइम आपको नहीं लगेगा, बट इससे बच्चे को बच्चे का एक रिजल्ट आपके सामने होगा और आप बच्चे को थोड़ा बता सकेंगे कि उसकी उसकी तैयारी कितनी अच्छी है। क्योंकि पेरेंट्स को लगता है कि बच्चा बहुत क्विक आंसर दे रहा है तो मतलब बच्चे की तैयारी बहुत अच्छी चल रही है, बट जब आप एग्ज़ाम देने जाते हो तो उसका माहौल कुछ अलग होता है, वहाँ का जो आपका वहाँ पे जो माहौल होता है पेपर का, उसमें कितना प्रेशर होता है, ये बच्चे को पता होना बहुत ज़रूरी है। और ये कब आपका दूर होगा और कब बच्चा वहाँ पे पेपर ढंग से दे पाएगा, जब उसको पता होगा कि टेस्ट को देना कैसे है। बच्चे बहुत पढ़ते हैं, बहुत स्टडी करते हैं। अब मैं आपको ये नहीं बताऊंगा कि आपको एक दिन में कितनी स्टडी करनी है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप चार घंटे दे रहे हैं तो आप उस टाइम को पूरा यूटिलाइज कर ले रहे हैं, या आप, आप छः घंटे दे रहे हैं, तो ये सब आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो बस मैं आपको इतना कहना चाहूँगा कि जो आप अपना सिलेबस यहाँ पे जो पढ़ रहे हैं, जो भी चीज़ यहाँ पे कर रहे हैं, रिवाइज कर रहे हैं, तो उसको फिफ्टीन दिसंबर तक आप ऐसा कंप्लीट करके चलें और लास्ट के फिफ्टीन डेज़ में अपने आप को एक बेहतर तरीके से उस कोर्स को रिवाइज़ करने का टाइम दें। अगर ये चीज़ें आपकी अच्छी हो जाती है तो डेफिनेटली आपका एग्ज़ाम आपको क्रैक करने से कोई भी नहीं रोक सकता। आई होप आपको मेरी बात यहाँ पे समझ में आई होगी। तो गाइस, जैसे कि मैं आपको अपने बारे में बता दूं कि मैं यहाँ पे आ, कई सालों से सैनिक स्कूल के बच्चों को टीच कर रहा हूँ और जो बच्चे गलती कर रहे हैं मैं उन गलती को आपके सामने रखने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि आप उन गलती से सीख सकें। तो गाइज़, अगर आप यहाँ पे सैनिक स्कूल की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड भी कर सकते हैं जिसका नाम है Vedashree Learning ऐप। आपको वहाँ पे डेमो लेक्चर्स देखने को मिल जाएंगे और अगर आपको लगता है कि ये कोर्स आपके लिए बेनिफिशियल है तो आप इस कोर्स को परचेस भी कर सकते हैं। तो गाइज़, मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। आज की इस वीडियो में इतना ही। Thank you.
For more online courses, download Vedashree Learning app.